नमस्कार। एक ऐसा चीज़ जो अगर आप इस नए साल में बदलाव कर रहे हैं, आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आ जाएँगी, पैसे ही पैसे आ जाएँगे और आपका स्वास्थ्य, आपका रिलेशनशिप सब बेटर हो जाए। मात्र एक चीज़, और इसके लिए आपको कोई मेहनत भी नहीं करनी है, कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी एफर्ट नहीं करना है, केवल यहाँ चेंज करना है। यहाँ वो क्या है, वो मैंने इस बार मेरी यही प्रतिज्ञा है और मैं फॉलो करता हूँ, एकदम फॉलो करता हूँ, पिछले 20 साल से फॉलो करता हूँ और रिलीजियसली उसको फॉलो करूँगा और भी कि बिल्कुल भी ध्यान, जीना अपने लिए है, अपनों के लिए है, जीना समाज के लिए नहीं है। लोग कहते हैं सोसाइटी के लिए जियो, यस सोसाइटी के लिए करो, सोसाइटी को दिखाओ, दो अलग अलग। सोसाइटी के लिए जीने का मतलब होता है सोसाइटी के लिए कुछ करो। सोसाइटी के लिए जीने का ये कहीं से मतलब नहीं होता कि सोसाइटी को कुछ दिखाओ। हम सोसाइटी के लिए जीते हैं, लेकिन कैसे जीते हैं? सोसाइटी को दिखाने के लिए। शादी करना है तो इतना खर्च कर दो कि सोसाइटी को दिखाओ, गाड़ी ऐसी रखो कि सोसाइटी को दिखाओ, घूमने जाना है इसलिए नहीं जाना सिंगापुर कि हम आपको सिंगापुर अच्छा लगता है, इसलिए जाना है कि सिंगापुर की वीडियोस जो है, फोटोज जो है, वो अपने सोशल मीडिया पे पोस्ट करो और लोग देखें, इसलिए आपको जाना है। आपको जिससे खुशी मिलती है वो करिए। दिखाने के लिए कितना दिखाओगे, यही आपके दुखों का कारण है। गीता में बहुत सारे दुखों के कारण बताए गए हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, आज अगर आज गीता लिखी जाती तो आज दुखों का एकमात्र कारण होता कि हम जो है अपने सोशल मीडिया पोस्ट को बेटर करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए अपनी रील्स ऐसे दिखाएं कि हमारे पास कौन सी गाड़ी, कौन सा फ़ोन, कौन सा बंगला और एक्चुअल हम कहाँ घूमने जाएं, कौन से ब्रांड के कपड़े पहने। इसकी यही सबसे बड़ा दुखों का कारण है। इस दुख से बाहर आ जाइए। जितनी जल्दी बाहर आएंगे उतना खुश रहेंगे, उतना खुश रहेंगे। मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। सोसाइटी में आगे बढ़ना अच्छा माना जाता है और पीछे जाना खराब माना जाता है। फिल्म इंडस्ट्री में लोग साइड एक्टर का रोल करते हैं, फिर टीवी पे रोल करते हैं, फिर मूवीज़ में जाके साइड एक्टर का रोल करते हैं और फिर लीड एक्टर बनते हैं। अमिताभ बच्चन के जीवन में एक ऐसा दिन आया जब वो एक तरह से बैंकरप्ट हो गए थे। वो एक स्टार, टॉप स्टार पीछे आए। उन्होंने बिल्कुल नहीं सोचा कि दुनिया क्या कहेगी। Top star, superstar, mega star, century का स्टार टीवी पे आके अरे उन्होंने किया।
इसीलिए आज वो द बच्चन है, द बच्चन है। अगर उन्होंने इस समय सोचा होता, नहीं वो कहीं गुमनामी का जीवन जी रहे होते, नहीं जी मैं टीवी पे जाऊंगा, वो लोग जो वहाँ डायरेक्टर होगा, जो वहाँ एक्टर होगा, जो वहाँ पे जितने भी लोग कैमरामैन होगा, वो क्या कहेगा, मेरे लोग क्या कहेंगे, मेरे सोसाइटी के लोग क्या कहेंगे, मेरा भाई क्या कहेगा, भतीजा क्या कहेगा। आज वो द बच्चन ना होते। इसलिए प्लीज़ करिए, मछली पालन करिए, बकरी पालन करिए, ऊबर चराइए, ओला चराइए, जो कर सकते हैं करिए। दुनिया क्या कहती है कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस दिन आपके घर में खुशियां होंगी, आपके पास पैसे होंगे, हाँ कुछ भी इलीगल नहीं करना है, कुछ भी समाज के अगेंस्ट जाके नहीं करना है, काम कुछ भी करिए, कुछ भी करिए। मैं आपको बता रहा हूँ सक्सेस होगा, होगा। अगर आपका कन्विक्शन है तो सक्सेस होगा, और जैसे ही सक्सेस होगा उन्हीं लोगों के लिए आप उदाहरण होंगे। मैं अपनी बात बताता हूँ, जिस दिन मैंने सरकारी नौकरी छोड़कर ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया था, पागल है, सोचिए, सरकारी नौकरी छोड़ा ट्यूशन पढ़ाता है, पागल है ना। आज मेरे साथ जितने सरकारी नौकरी में थे वो सब कहते हैं सुनील तुम्हारा वो डिसीजन। आज मेरे जितने रिलेटिव्स हैं, जितने रिलेटिव्स हैं, वो सब मुझसे संबंध रखना चाहते हैं, रखना चाहते हैं, क्योंकि मेरे पास आज सब कुछ है। क्योंकि संबंध उसी से रखा जाता है जिसके पास कुछ हो। अगर आपके पास कुछ नहीं होगा, आपसे कोई संबंध नहीं रखना चाहता। आपके पास कुछ होगा, लोग आपसे संबंध रखना चाहते हैं। तो इस सीख को गांठ बांध लीजिए कि हमें कुछ करना है, और क्या करना है वो करना है जिससे हमारा ग्रोथ हो। समाज को क्या दिखाना है कोई फर्क नहीं पड़ता, ग्रोथ हो जाएगा, आप ऊपर पहुंच गए, समाज सब देखता है, सूरज चंदा तारे सब अपने आप, कोई दिखाना ना सूरज दिखाना चाहता है ना चंदा दिखाना चाहता है, तारे सब दिख जाते हैं, अपने आप दिख जाते हैं। और दिखाने की कोशिश में ज़मीन के नीचे जो होगा उनको दिखाना पड़ेगा। तो प्लीज़ दिखाने की कोशिश नहीं करना, आगे बढ़िए, दिख जाएंगे। Thank you.